अस्सलाम वालेकुम my name is Arman Hasan and I am professional makeup artist and hair stylist और आज हम करने जा रहे हैं आपके साथ ये बहुत ही खूबसूरत loose curls की technique. So let's get started. सबसे पहले आपने जब अपने क्लाइंट के बाल जो है उनको जो है डी टेंगल कर लेना, अच्छे तरीके से आप ब्रश कर लें ताकि आपके जो क्लाइंट के बाल हैं या मॉडल के जो बाल हैं उनमें थोड़ी सी भी जो है अटके या टेंगल्स नहीं होनी चाहिए। उसके बाद जो है आप Sectioning के ऊपर फोकस कीजिएगा। सबसे पहले हम लोग जो है फ्रंट से बॉक्स सेक्शन है उसको अलग कर देंगे, because आपको पता है जो हमारा फ्रंट सेट होता है वो हमारा जो इसी बॉक्स सेक्शन के ऊपर हमारी जो है वर्किंग हो रही होती है। सेक्शंस जो है वो आपने बहुत ज़्यादा नीट लेने हैं। जब तक आपके सेक्शन जो है वो नीट नहीं होंगे आपकी जो स्टाइलिंग है वो उसकी जो है वो प्रॉपर फिनिश जो है वो वैसे नहीं आती, उसकी जो लुक है वो वैसे नहीं आती जब तक जो है आपके जो सेक्शन है वो नीट नहीं होंगे। अभी आप देख सकते हैं कि हमने ऊपर से बॉक्स सेक्शन जो है वो अलग कर दिया और जो फ्रंट के साइड्स के सेक्शन है उनको भी हम अलग कर देंगे और नेप एरिया से जो है हम लोग बिल्कुल स्ट्रेट सेक्शंस लेके अपने curls करने स्टार्ट करेंगे। अभी आप देख सकते हैं कि हम लोग जो है सेक्शन अलग कर चुके हैं। बैक से नेप एरिया से हम लोग एक सेक्शन लेंगे। बहुत ना बहुत ज़्यादा थिन सेक्शन लेना है आपने, ना बहुत ज़्यादा थिक सेक्शन लेना है। इतना आपने सेक्शन लेना है कि आपका जो उसको स्ट्रेटनर के साथ जो है curl जो है उसको हीट है वो प्रॉपर मिले और आपकी जो है वो curl जो है वो प्रॉपर आ जाए। स्ट्रेटनर आप यहाँ पे देख सकते हैं, आपने जो हीट है वो प्रॉपर रखनी है। आपका जो स्ट्रेटनर है वो सिरेमिक प्लेट वाला होना चाहिए, उससे जो है आपका बाल जो है बहुत ज़्यादा डैमेज नहीं होता और आपके जो बाल हैं उससे बालों में जो है उससे शाइन आती है। अभी आप इसको देख सकते हैं, आपने जिस लेंथ तक आपको जो है आपको curl चाहिए आप उस लेंथ तक बालों को स्ट्रेट करके रूट्स को सबसे पहले आपने नीट करना है। नीट करने के बाद जिस लेंथ पे आपको जो है curl चाहिए उस लेंथ पे स्ट्रेटनर ले जा ले जाके उसको हम अपवर्ड डायरेक्शन में घुमा देते हैं, ठीक है। और उसको प्रॉपर बहुत ही ज़्यादा सुकून से आप आहिस्ता आहिस्ता नीचे लेके आएंगे। जैसे ही आपके जो बालों के जो उस सेक्शन के जो एंड्स हैं वो स्ट्रेटनर में चल जाएंगे, हम उसको जो है प्रॉपर जो है दोबारा ऊपर रैप कर देंगे। अभी आप देख सकते हैं कि जिस लेंथ से मुझे curl चाहिए था उस लेंथ पे ले जाके मैंने स्ट्रेटनर को घुमा दिया। अब जैसे ही एंड ऊपर आ गया तो जिस लेंथ तक मुझे curl चाहिए मैं उतनी लेंथ तक जो है स्ट्रेटनर को दोबारा जो है रोल कर दूँगा। सेक्शन के ऊपर आपने बहुत ज़्यादा फोकस करना है, ना बहुत ज़्यादा थिक सेक्शन होना चाहिए ना थिन सेक्शन होना चाहिए, लेकिन आपका जो सेक्शन है वो नीट होना चाहिए। Because जितना सेक्शन आपका नीट होगा आपके जो स्टाइल की जो है फाइनल लुक जो है वो उतनी ही ज़्यादा डिसेंट और वो जो है खूबसूरत आएगी। और आपने हीट जो है वो प्रॉपर देनी है। किसी भी एक पॉइंट पर ये नहीं करना कि आप किसी कोई स्पेसिफिक बालों का एरिया वहाँ से जो है आप स्ट्रेटनर को जल्दी गुजार दें और कोई एक एरिया वहाँ पे आप उसको स्ट्रेटनर को रख के भूल जाइए, ये नहीं आपने करना। आपने बैलेंस करके प्रॉपर टाइम देना है बालों को, उससे जो आपका ओवरऑल जो curl का जो वो वेव है वो प्रॉपर आती है, आपका ये बीच में गैप्स नहीं आते। सेक्शंस आप देख सकते हैं, सेक्शन आपने ना बहुत ज़्यादा बारीक लेना है ना बहुत ज़्यादा थिक लेना है और आपने बहुत ही ज़्यादा खूबसूरती के साथ सेक्शन नीट रख के आपने स्ट्रेटनर का यूज़ करते हुए इसके curls करी जाने। अभी आप देख सकते हैं, अभी जैसे अब ये सेक्शन कंप्लीट होगा, आप नीचे से curls की लुक देख सकते हो कि अब वो जो बाल हैं जिनके ऊपर हम स्ट्रेटनर यूज़ किया है, पहले नीट हम करेंगे सेक्शन को। और आपको पता है जब हमारे पास कोई क्लाइंट आती हैं या जिनके पास जो मॉडल है उनके बालों में अगर फ्रीज होता है, अगर आप चाहते हैं कि उनके जो curls हैं वो बहुत ज़्यादा नीट आएँ तो उसका एक आपको टिप दे रहा हूँ। आप सबसे पहले जो है स्ट्रेट ब्लो ड्राई कर लें। ब्लो ड्राई के थ्रू जो है आप क्लाइंट के बालों से फ्रीज को रिमूव कर दें। उसके बाद अगर आप चाहते हैं कि आपके जो curl है वो स्टे हों, स्टे करें, तो आपने सबसे पहले जो अपने बालों को हल्का हल्का गीला करके डैम्प करके आपने मूज़ लगाना है। मूज़ लगाने के बाद आप जो है स्ट्रेट ब्लो ड्राई करें और ब्लो ड्राई के बाद जो है आप जो है आयरन Curls करने स्टार्ट करें। उससे क्या है, आपके जो बाल जो है उसमें एक तो फ्रीज भी नहीं रहेगा, बाल बहुत ज़्यादा स्मूथ आएंगे, सिल्की आएंगे और जो है आपका स्ट्रेटनर वो जो सेरेमिक प्लेट उसकी होगी, मूज लगा हुआ होगा, उससे जो है आपका curl जो है वो स्टे भी करेगा, बहुत जल्दी curl खुलेगा भी नहीं और आपके बालों में शाइन भी आएगी। Sectioning पे फोकस करना है आपने। अब जैसे अब हमने नीचे से ज़्यादातर एरिया जो है हमने कवर कर लिया है, अब जब हम क्राउन एरिया पे आएंगे तो आपने सबसे पहले साइड्स के जो थोड़े से मोटे सेक्शंस हैं वो लेकर, आप जैसे अभी ये लेफ्ट साइड पे आप देख सकते हैं, ये ये मैंने पूरा का पूरा सेक्शन लेके इसको curl कर दिया। लेकिन जिस वक्त मैं क्राउन एरिया के ऊपर जाकर उसको वो कंप्लीट करूँगा तो उसमें मैं उन सेक्शंस को दोबारा दो हिस्सों में डिवाइड कर दूँगा और दो हिस्से, दो सेक्शंस के आगे से सब सेक्शंस बनेंगे और उनको हम बारीक बारीक सेक्शन लेकर curls करेंगे। उससे क्या होता है कि आप जितने बारीक सेक्शन लेके curl करते हैं, आपके जो बाल है, जो फाइनल लुक है, आपके बालों में वॉल्यूम आता है। Because curls ज़्यादा होंगे तो आपके बालों में वॉल्यूम लगेगा, आपके बाल जो वो थिन नहीं लगेंगे। तो अगेन अभी आप ये देख सकते हैं, ये जो क्राउन एरिया का सेक्शन है इसको मैंने दोबारा दो हिस्सों में डिवाइड किया और उस डिवीजन वाले जो पार्ट है उसको सब डिवाइड करके दो सेक्शन में किया और अब हमने curls करने स्टार्ट किया। अब जैसे जैसे आपको पता है हम बालों की लेंथ पे ऊपर जा रहे हैं, हम लोग जो अपना स्ट्रेटनर को मूव कर रहे हैं, हमने आपका जो एरिया है ना, जिस एरिया से ले जाकर या जिस पार्ट से बालों पर ले जाके आप उसको स्ट्रेटनर को रोल कर रहे हैं, वो मैटर करना चाहिए। अभी आप देख सकते हैं कि हमारे जो curl का पैटर्न है वो एक सीक्वेंस में आ रहा है। अगर आप लोग स्ट्रेट कर रहे हैं लेकिन आपको जहाँ से दिल कर रहा है आपका वहाँ पर उसको जाकर रोल कर रहे हो, किसी को आप बिल्कुल रूट से ही रोल कर रहे हो और किसी को जो है आप बिल्कुल एंड पे जाके कर रहे हो, तो आपके जो curls हैं वो एक दूसरे के साथ मर्ज नहीं होते। ठीक है, ये हमारा फाइनल वो है, यानी कि बैक जो है सेक्शन, इनकी स्ट्रीक्स भी जो है वो हमने की थी। अभी आप देख सकते हो कि Sectioning जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट किरदार अदा अदा करती है आपके बालों की ओवरऑल लुक में। अब अगर हम लोग ने इस इसकी सेक्शन जो है वो Sectioning जो है वो इस तरीके से ना की होती तो जो हमारी स्ट्रीक्स हैं वो भी प्रोमिनेंट ना होती। अभी आप देख सकते हैं कि जो Sectioning मैंने की है उस Sectioning के थ्रू वर्किंग करने से इनके जो बालों पे हमने कलर किया है, जो स्ट्रीक्स की हैं वो भी प्रोमिनेंट हो रही हैं। तो ये चीज़ बहुत मैटर करती है। हेयर स्टाइलिंग है वो चाहे किस कोई भी हेयर do है, आ, लेकिन उस हेयर do के लिए आपकी जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपके टूल्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखते हैं इस चीज़ में। और दूसरी चीज़ जो है वो ये कि आपकी Sectioning जो है वो बहुत मैटर करती है। आप चाहे आपको टेक्निक सारी आती हो, लेकिन अगर आप प्रॉपर Sectioning के साथ काम नहीं करोगे आपको रिजल्ट्स नहीं मिलते। अभी आप ये फ्रंट का सेक्शन देख सकते हो, राइट साइड वाला जो इनका फ्रंट का सेक्शन था उसको हम लेके पहले curl करेंगे। अभी आप देख सकते हो कि और बैक की भी वो लाइंस चेक कर सकते हो आप और फ्रंट पे भी देख सकते हो कि जब आपके सेक्शंस नीट होते हैं तो आपके बालों का जो कलर है वो भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत तरीके से आप उसको प्रेजेंट करते हो और वो जो है क्लाइंट को अट्रैक्ट भी करता है और आपकी जो ओवरऑल लुक है वो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत आती है। तो ये हमारी जो राइट साइड की वो थी फ्रंट था वो हो गया, हम लेफ्ट साइड पे करेंगे। सेम टेक्निक है, आप इसी को बार बार जब वो देखेंगे तो आपको पूरी की पूरी टेक्निक समझ आ जाएगी। इवन अगर आपसे कम समटाइम करते हुए curl जो है आपका जो सेक्शन है वो उसकी ग्रिप ना रहे तो आप आपका जो स्पेसिफिक एरिया जहाँ पे curl नहीं है आप उसको हल्का सा पकड़ के दोबारा ही देकर उसको रोल करके उसको आप curl कर सकते हैं। दूसरा सेक्शन होगा हमारा फ्रंट का लेफ्ट साइड का। इसको भी आपको पता है जो फ्रंट होता है उसमें थोड़ी सी भी जो है फ्रीज की गुंजाइश नहीं होती। अगर आपको बहुत ज़्यादा फाइन और स्मूथ हेयर do की लुक चाहिए, ओवरऑल फिनिश चाहिए, तो उसमें आपके जो है आपने हम लोग अब फ्रंट पे जो है इसको जो ऊपर वाला सेक्शन था उसको हम डिवाइड कर रहे हैं दो हिस्सों में, क्योंकि आपको पता है जब हम क्लाइंट का जो फेस है, आप लोगों ने जो स्टाइलिंग करनी होती है वो फेस के स्ट्रक्चर को माइंड में रखते हुए करनी होती है। अब ये जो अभी ये सेक्शन जो मैं कर रहा हूँ, ये हमने थोड़ा सा बारीक सेक्शन इसलिए निकाला है because ये इसकी जो फॉल है वो क्लाइंट के फेस पे आएगी, तो जब वो क्लाइंट के फेस के ऊपर उसके बालों का वो आएगा तो उसके जो फेस को जो है एक स्ट्रक्चर मिलेगा, एक शेप मिलेगा, उसका फेस जो है कॉन्टोर्ड लगेगा, उसका जो एक्स्ट्रा फेट्स है, फैट है साइड्स का, उसको वो कवर करेगा। रही बात अब ऊपर जो है बॉक्स एरिया की, उस पर हम लोगों ने फ्लिक वाला सेक्शन जो वो अलग कर लिया, आप देख सकते हैं। उसके बाद हम लोग बिल्कुल ही सीधे सीधे सेक्शन लेके जिस साइड को आपने अपने क्लाइंट की फ्लिक जो है वो सेट करनी है उस साइड का ही सेक्शन लेके आपने बिल्कुल ही ज़्यादा स्मूथ तरीके से हीट प्रॉपर देनी है, सेक्शन को प्रॉपर नीट करना है, because ये जो फ्रंट है इसमें जो है फिनिशिंग आपकी बहुत मैटर करती है। बारीक बारीक आप सेक्शन लें, ठीक है, और उसको curl करें, इससे आपके बालों में जो वॉल्यूम भी नज़र आएगा और आपके बालों में आपकी चाहे वो स्ट्रीक्स हैं या आपने जो वन कलर डाई करवाया हुआ है, बाल करवाया या ओम्ब्रे करवाया हुआ है, उस चीज़ से जो है आपके जो है वो जो रिज़ल्ट है आपके कलर का वो भी बहुत ही ज़्यादा एक खूबसूरत और शाइनी एक अपीयरेंस देता है, बड़ा प्रेजेंटेबल लगता है और इससे जो है आपकी टेक्निक जो है वो बहुत ज़्यादा मैटर करती है। बारीक बारीक सेक्शन लेंगे और एट the and हम इनको सेट कर देंगे, because आपको पता है कुछ क्लाइंट ऐसे होते हैं जो कि पूरे के पूरे curls करवा के उनको बैक पे सेट करवाते हैं, कुछ ऐसी होती हैं जो सिर्फ वन साइड पे वो राइट लेफ्ट कोई भी हो सकती है उसको फ्रंट पे सेट करवाते हैं, कुछ ऐसी होती हैं जो दोनों साइड पे करते हैं, ठीक है। अभी हम लोग जब कर रहे हैं तो हम इनको सारा का सारा बैक पे करके दिखा रहे हैं। फाइनल लुक में जो है हम इनको दोनों साइड पे curl करके आपको फाइनल लुक दिखा देंगे। इसी लुक का जो है वो मेकअप का जो tutorial है आप इससे पहले देख चुके हैं, अगर आपने वो tutorial नहीं देखा आप अभी जाके वो देख सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा जो ट्रॉपिंग ट्रांसफॉर्मेशन की थी हमने अपनी इस मॉडल की और उसके बाद इनका ही जो हेड था तो उसका भी जो है मैंने सेपरेटली जो है वो tutorial बना लिया था। अभी आप देख सकते हो कि Sectioning पे मैं कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर रहा, जिस तरीके से बालों का जो जो सेक्शन आ रहा है, अब आप बैक से वो सारा लुक देख ली थी आपने। अब हमने पहले एक साइड पे आपको फ्रंट पे करके दिखा दिया, अब इनका जो फाइनल जब फ्लिक सेट हो जाएगी उसके बाद जो हम पूरी की दोनों की दोनों जो साइड हैं इनकी दोनों आगे को करके आपको वो भी जो एक स्टाइल दिखा देंगे। अब देखेंगे ये एक सिंपल टेक्निक है loose curls की, उसको हम तीन से चार तरीके से जो है वो हम लोग प्रेजेंट कर सकते हैं। इनकी जो है फ्लिक सेट कर रहे हैं, फ्लिक में जो है आपने सेम टेक्निक है लेकिन आप उसको बहुत ज़्यादा रोल नहीं करेंगे, because आपको पता है आपको फ्रंट के ऊपर सिर्फ एजेस टर्न वाली लुक चाहिए होती है, आपको प्रॉपर curl नहीं चाहिए होता, ठीक है। तो आप उसको नीट प्रॉपर करोगे। अभी आप ये देख सकते हो कितनी ही खूबसूरत लग रही है इनकी फ्लिक, और ये दोनों साइड पे जो है हमने इनके बाल उनको आगे फ्रंट पे कर दिया। यही मेकअप का जो tutorial था वो आप इससे पहले वाले tutorial आप देख चुके हैं। अब ये इन्हीं का जो है हेयर का tutorial था, कैसा लगा होगा आपको, आप अपना फीडबैक जो है वो ज़रूर बताइएगा और इंशाल्लाह बहुत जल्द आपके साथ जो हम लोग सैलून में जो डिफरेंट क्लासेस होती हैं हम उनका भी जो है आपके साथ tutorial डिफरेंट सर्विसेज के कह लेंगे, डिफरेंट टास्क के जो है कहते हैं कह लें हम वो हम जो है वो आपके साथ शेयर करेंगे। तो लाइक करें, कमेंट करें और अपना फीडबैक जो है वो ज़रूर दीजिएगा। और आप जो चीज़ सीखना चाहते हैं आप वो कमेंट में बताइएगा ताकि हम जो है इन फ्यूचर उसको वो करें। फाइनल लुक आपके सामने है। Thank you so much.